असलाम लेकुम दोस्तों आप देख रहे हैं एडवांस एक चैनल और मैं हूँ एसी नली और आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर रहे हैं जिसमें दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने आपने cctv एक के चैनल आपने मिनवास के ले अपने वहने की राहे सकते हैं Catholic एक अपने ज़िए अपने निवह का उपने वीयर किसीज़ पर किस तरह से ले सकते हैं यानि के आप लाइव मोनीटरिंग कर सकरें आपके डॉर के अपर कोई आया है उसमें बेल दिया आप अपना टीवी आउन करें आप देख सकते हैं बाहर कोन है उसके बाद उसको बंद कर सकते हैं लेकिन लाइव रिकॉर्डिंग नहीं होगी इसमें यह मैं आपको पहले क्लियर कर दो हां कुछ समार्ड एलसीडी हैं जि किसी ने वह वीडियो नहीं देखी तो उसका भी लिंक में ऐसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूगा और उसके लावा दोस्तों आज की वीडियो देखने के बाद आप एक चीज़ आपको क्लेर हो जेगी कि आप अपने टीवी के उपर या अपनी एलसीडी के उप अपना हो रहा जो पहली वीडियो थी उससे यह ज्यादा इजी स्टेप है और उसमें कुछ लेंथी वर्क था लेकिन इस वीडियो में इसको मैंने ज्यादा इजी बना दिया कि आप अपने इस कैमरे का डिस्प्ले किस तरह से एलसीडी पर ले सकते हैं तो चलिए दरा एक और मेरे माइंड में क्वेस्टिन आगे यार लास्ट मैंने जो वीडियो अप्लोड की थी उस पर मुझे नीचे एक क्वेस्टिन आया था कमेंट्स किसी ने किया था कि यार तुम लोगों को बेवाकूफ बना रहे हैं और डीवी यार वाला आपने टीवी यूज किया और इसका डिस्पले आपने उसके पर दिखाया उनके लिए जवाब है यार कौन सा ऐसा टीवी है जिसके तर बिल्डी यंड डीवी आर आता है वो मुझे भी बता दे मैं भी परचेस का लूँगा अभी तक तो मैंने मार्केट में नहीं देखा तो चलिए कर किसी को समयत लेकिन लकीली मेरा मुबाइल बाच गया है लेकिन अनफार्चुनेटली मुबाइल का जो होल्डर है वो जो ट्राइपोड स्टेंड के अपर लगता है वो आप देख सकते हैं बुरी तरह से तूट चुका है अब वीडियो पनाने में थोड़ी सी मुझे मुझे मुझ सक्रीव है वो यहां पर लग जाएगा और ट्राइपोड स्टेंड पर मेरा मुबाइल नहीं लग सकता जी तो इस कैमरे को चलाने के लिए सबसे पहले हमें 12 वोल्ड की सप्लाई रिक्वाइड है मैं इसके अब पर दिखा भी तेता हूं स्पैसिफिकेशन इसकी तो यह दे कैमरे के पर उसकी स्पैसिफिकेशन बाल नहीं है जितने वोल्ड उसके रिक्वाइड हो उतने ही उसको देने हैं उससे कम ज्यादा नहीं देने तो वाल्टेजिस के लिए यह यहां पर पिन लगेगी बाराम वॉल्ड की और एक चीज़ का आपने और ख्याल करना है इसके और अडाप्टर वो लगाना है जिसकी बाहर वाली साइड जो है वो नेगिटिव हो और अंदर जो पिन लगी हुई है वो पॉजिटिव हो अधरवाइस पॉलैरिटी डिफरेंस होने की वज़ा से यह खराब होने का इसका खत्रा है और यहां पर इसकी सिगनल के लगे की ज मैंने लगानी है आपके यहां पर आपको नदर आ रहा होगा आडियो वीडियो की जो है एवी मीन आडियो वीडियो यहां पर येलो कलर की जो पिन है वहां पर मैं इसको लगा दूँगा क्योंकि वो वीडियो का सिगनल है बाकी रेड और वाइड जो आडियो का है तो इसे लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ यह किस तरह से काम करेगी यह बारम वोल्ड का अडॉप्टर है एक अमपेर का और इसकी पॉजिटिव जो पॉजिटिव आप इसकी देख सकते हैं अंदर वाली साइड पे और बाहर से वाली साइड नागिटे इस अडॉप्टर अपने मुबाइल का फ्लेश ओफ करके आपको दिखाता हूँ तो यह देखें जैसे मुबाइल का फ्लेश ओफ हुआ है इसका आप देख सकते हैं IR सेंसर आउन है तो अगर मैं इस पिन को उतारता हूँ तो IR सेंसर भी सारे के सारे बंद हो जाएंगे यह देखें यह कैमरा और आफ होने की इंडिकेशन है कि कैमरा सही तरह से काम कर रहा है तो मैं जल्दी से इसको दोबारा लगा देता हूँ और जो दूसरी सिगनल की वायर थी हो मैंने इसके साल लगा ली है यह देखें एक इसके अंदर की तरफ लगी हुई है मैं भी फ्लेश ओन करके आपको एपए को करता हूं आपको दिख्वादे हैं मेरे कैमेरे की आ और सारे के सारे एक्टिम है और अब मैं टीवी का यॐंब em चरने के बाद है यह केबल मॉड पर यूंकर तीवी मोड वह है जो पहले मैंने इससे पहले वीडियो बनाई थीह से आपको दिख्वाए दिख्ता मैं on करता हूँ तो जैसे मैंने on किये या देखे कैमरे का डिस्पले आपको नदर आ रहा है वो कैमरा जाए वो टीवी के अपर मेरा डिस्पले दिखा रहा है और ये जो है इसकी result बहुत ही अच्छा है और इसके colors भी ठीक हैं जब मैंने टीवी पे इसको लगाया था तो कुछ जगा पे इसके जो colors हैं वो fade आ रहे थे लेकिन आप ये सही तरह से काम कर रहा है अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आप दूसरा कैमरा कहां पे attach कर सकते हैं ये तो हो गया एक कैमरा दूसरा कैमरा मैंने आपको इससे पहले लगी हुई है पोर्ट ये वाली यहां पे मैंने आप वह वाली केबल लगा दी है PB और PR पे नहीं लगाना Y पे लगा देना है Y पे लगाके इसको आपने composite पे ले जाना है ये मैंने पहले से composite पे अपना टीवी तो मैं भी आपको दिखा देता हूँ source पे जाते हैं ये देखें आप composite पे अब अगर मैं AV पे आऊँगा तो AV पे ये display नहीं देगा क्योंकि मैंने composite पे लगाई हुई है wire लेकिन एक बाद यहां पे मैं आपको clear कर दूँ कि सबसे ज्यादा better result जो है वो AV पे आता है ना TV पे आता है जो है वो compromise करना पड़ेगा तो दोस्तो इसको अब night vision पे भी इसका result चेक कर लेते हैं यानि कि मैं पीछे से अपनी सारी lights one कर देता हूँ इस camera की light one कर देता हूँ और उस camera के जो sensors हैं उनको चेक करते हैं कि ये किस तरह से इसकी performance है night vision पे तो सबसे पहले मैं AV पे कर देता हूँ क्योंकि AV पे सबसे ज्यादा बेहतर result आता है ओके जी तो ये night का view है यानि के बिल्कुल कमरे में dark हो चुका है पीछे जो light थी वो भी मैंने बंद कर दी है अपने flash mobile का flash भी बंद कर दी है लेकिन अगर आपको मैं camera दिखाऊं पीप से तो ये देखिए camera के IR sensor सारे के सारे on है ये IR sensor की वज़ा से ही night में आपको camera का view आता है अगर ये sensor बंद हो जाए IR के जो working है बंद हो जाए तो आपको रात के time के display नजर नहीं आएगा हाला के ये इसकी lights जो है वो अंधेरे में नजर नहीं आते बिल्कुल कम सी feel होती है लेकिन उसका output आप देख सकते हैं तो दोस्तों ये तो थी मेरी आज की वीडियो उमीद करता हूं आज कि आपका मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो यार मेरी वीडियो का like करें अगर आपको नहीं पसंद आई तो आप इसको dislike भी कर सकते हैं वैसे इतनी मेहनत करने के बाद यार dislike बनता नहीं है ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दें और अपने दोस्तों साब भी share कीजिए और अगर अपिता आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो यार मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर दें और notification के लिए बेल के बटन पे क्लिक करना बद बूलिएगा दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते है किसी नेक्स वीडियो में तब तक लिए जादो दीजिए अल्ला हाफिज